हेलो गाइस, मैं हूं कोमल और Recipes Of Komal में आपका स्वागत है। मैं आज बनाने जा रही हूं aloo matar ki sabji। Aloo matar ki sabji तो आपने बहुत बार खाई होंगी, एक बार मेरे तरीके से ज़रूर आप ट्राई करें मसालेदार aloo matar ki sabji। गारंटी है कि आपको मेरी सब्जी बहुत अच्छी लगेगी। तो चलिए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता देती हूँ कि मेरी वीडियो अगर जो आपको अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। मेरे वीडियो के नीचे दिए गए बेल आइकन को क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और इसी तरीका की वीडियो मैं लेके आती रहूँ। तो चलिए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं।
आज मैं बनाने जा रही हूँ aloo matar ki sabji देसी स्टाइल, जिसके लिए मैंने दो बड़े साइज़ के आलू लिए हैं, ये देख सकते हैं आप। और अढ़ाई सौ ग्राम के करीब मैंने फ्रेश मटर लिया है, आप फ्रोज़न मटर भी ले सकते हैं। और मैंने तीन बड़े साइज़ के प्याज को अच्छे से कट कर लिया है, ये देखिए। तीन बड़े चम्मच मैं अदरक लहसुन का पेस्ट ले रही हूँ और एक छोटे साइज़ के टमाटर को मैंने अच्छे से मिक्सर में पीस लिया है, ये देख सकते हैं आप। और मैं ले रही हूँ थोड़ी सी धनिया पत्ती गार्निशिंग के लिए, और हरी मिर्च मैं ले रही हूँ, और दो इलायची और दो लवंग, आप देख सकते हैं। मैं एक तेज पत्ता ले रही हूँ, ये देख सकते हैं आप। और थोड़ी सी मैं साबुत जीरा ले रही हूँ, ये देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, ये देखिए। और मसाले में हम सब मसाले एक एक चम्मच लेंगे। ये देखिए हल्दी पाउडर, काली मिर्च का पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला, जीरा पाउडर, लाल मिर्च और स्वाद अनुसार नमक। मैं गरम मसाला आधा चम्मच ले रही हूँ, बाकी सब मैं एक एक चम्मच। ये देखिए हमने अपना कढ़ाई ले लिया है। अब उसमें हम लोग डाल देंगे अपना रिफाइन ऑयल। आप सरसों के तेल में भी बना सकते हैं, मैं रिफाइन ऑयल में बना रही हूँ। ये देखिए अब हमारा तेल गर्म होने लगा है। इसमें अब हम लोग डाल देंगे अपनी थोड़ी सी जीरा साबुत, एक तेज़पत्ता, दो इलायची, दो लवंग और मेरा थोड़ा सा हींग। मैं हींग थोड़ा सा ऐड करती हूँ, आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं। ये देखिए मैं प्याज डाल दी हूँ। अब अच्छे से हमें प्याज को लाल होने तक भूनना है इसी तरीके से। ये देखिए मेरा प्याज थोड़ा थोड़ा भुनने लगा है, आप देख सकते हैं। मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। ये देखिए हमारा प्याज गोल्डन कलर आने लगा है, गोल्डन ब्राउन, आप देख सकते हैं।
अब इसमें हम लोग डाल देंगे अपने अदरक लहसुन का पेस्ट और इसको अच्छे से हम लोग मिलाएंगे। ये देखिए, इसी तरीके से हमें मिलाते रहना है। थोड़े थोड़े देर में इसी तरीके से चलाते भी रहना है, जिससे हमारा मसाला चिपके ना। ये देखिए, अदरक लहसुन का कच्चापन निकल जाए, उसके बाद हमें इसमें अपने मसाले डाल देंगे। ये देखिए, बस इसी तरीके से थोड़े थोड़े देर में हमें चला लेना है। ये देखिए, अब इसमें हम लोग डाल देंगे एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। ये देखिए, मैं थोड़ी सी और ऐड कर रही हूँ, मुझे तीखा अच्छा लगता है, आप थोड़ा कम भी डाल सकते हैं। ये देखिए, इसी तरीके से अब मिला लेना है हमें। ये देख सकते हैं आप, बस इसी तरीके से थोड़े थोड़े देर में चलाते रहें। देखिए, ऑयल छोड़ने लगा है, आप देख सकते हैं। बस थोड़ा थोड़ा चलाते रहें इसी तरीके से। अब इसमें हम लोग डाल देंगे अपने के बाकी मसाले। देखिए, मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए, मैंने धनिया पाउडर डाल दिया है दो चम्मच छोटी, और एक चम्मच छोटी मैं काली मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ, एक छोटी चम्मच मैं जीरा डाल रही हूँ। अब इन सबको अच्छे से हमें मिला लेना है। ये देखिए, इसी तरीके से हमें मिलाते रहना है। थोड़े थोड़े देर में इसी तरीके से चलाते रहें, जिससे मसाला हमारा चिपके ना। ये देखिए, आप देख सकते हैं। अब इसमें हम लोग डाल देंगे अपनी टमाटर का पेस्ट। देखिए, अब इसको डाल के अच्छे से हमें मसाले को मिलाना है। इसी तरीके से मिलाते रहें। ये देखिए, अब हमारा मसाला थिक होने लगा है, आप देख सकते हैं। अब इसमें हम लोग ऐड कर देंगे अपनी नमक, जो मैं लास्ट में यूज़ करूँगी। ये देखिए, अभी दिखा देती हूँ आपको। ये देखिए, स्वाद अनुसार आप नमक डाल लें। मैं मसाले में साथ साथ ही नमक नहीं डालती हूँ, पहले मैं मसाला ऐड करती हूँ, उसके बाद मैं नमक डालती हूँ। आप चाहे तो एक साथ भी डाल सकते हैं। ये देखिए, ऑयल कितने अच्छे से निकलने लगा है, आप देख सकते हैं। बस इसको थोड़े देर के लिए मैंने ढक लिया है। चलिए अब इसका हम लोग ढक्कन हटा के देख लेते हैं। वाह, देखिए कितना अच्छा कलर आया है इसका। सोचिए बन के रेडी होगी तो कितनी टेस्टी लगेगी। एक बार ज़रूर ट्राई करें मेरे तरीके से और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। ये देखिए, मैंने दो हरी मिर्च डाल दिया इसमें। हरी मिर्च से सब्ज़ी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। देखिए, बस इसी तरीके से थोड़े थोड़े देर में चलाते रहें।
हमारा मसाला अच्छे सा भूनने लगा है। अब इसमें हम लोग डाल देंगे अपने आलू जो मैंने बॉईल करके रखा था। और मैं आलू डायरेक्ट नहीं डालूँगी, उसको थोड़ा सा मैं हाथ से तोड़ लूँगी, क्रश कर लूँगी। ये देख सकते हैं आप। एक बार इस तरीके से आप बना कर देखें, आपको बहुत अच्छी लगेगी मेरी रेसिपी। देखिए मैंने आलू डाल लिया है। अब इसको अच्छे से मिला लूँगी मैं। मैं अपनी हरी मटर लास्ट में ऐड करूँगी। आप देख सकते हैं मैंने आलू को थोड़ा ही तोड़ा है, ज़्यादा इसको नहीं तोड़ना है। ये देखिए अब इसमें मैं पानी डाल दूँगी। ये देखिए मैंने पानी डाल दिया है। मैं एक कटोरी के करीब छोटा गिलास में एक गिलास पानी ले रही हूँ, आप अपने हिसाब से डालें। ये देखिए मैंने अढ़ाई सौ जो हरा मटर आपको दिखाया था मैं वो डाल दे रही हूँ। आपको अगर जो पानी कम लगे तो आप थोड़ा और ऐड कर सकते हैं। मेरा एक गिलास में हो गया था, अगर जो आप लोग को कम लगे तो आप अपने तरफ से थोड़ा सा डाल सकते हैं। ये देखिए मुझे भी थोड़ा कम लगा था इसलिए मैं डाल दी थी और थोड़ी देर के लिए ढक के मैंने छोड़ दिया था। अब इसको हम लोग खोल के देख लेते हैं। ये देखिए उबाल आने लगी है हमारी सब्ज़ी में, आप देख सकते हैं। बस अब ये रेडी होने ही वाली है। उसके मैं बाद आपको दिखाऊंगी इसका फाइनल लुक। चलिए अब मैं आपसे एक बात बोलना चाहती हूँ कि प्लीज़ मेरी अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। देखिए मैंने लास्ट में गरम मसाला डाल दिया है। मैं शाही गरम मसाला यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो नॉर्मल भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए कितना अच्छा सब्जी का कलर आने लगा है, आप देख सकते हैं। बस इसी तरीके से थोड़े थोड़े देर में चलाते रहें। हमारा सब्जी रेडी होने लगा। अब इसमें हम डाल देंगे धनिया पत्ती अपनी। धनिया पत्ती टेस्ट बहुत अच्छा कर देता है सब्जी का, आपको पसंद हो तो आप डाल सकते हैं, वरना स्किप कर सकते हैं। पर मैं सजेस्ट करूँगी कि आप धनिया पत्ती ज़रूर डालें, इससे सब्जी का टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। और एक बार इस तरीके से बना कर देखें, आपको भी बहुत अच्छी लगेगी। तो चलिए हमारी सब्ज़ी रेडी हो चुकी है, तो मैं आपको सर्व करके दिखा देती हूँ। ये देखिए मेरा सब्जी का फाइनल लुक, आलू मटर की देसी स्टाइल सब्जी। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। इसको रोटी, पराठे, चावल किसी के साथ भी आप खा सकते हैं, आपको बहुत अच्छी लगेगी। तो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब मिलते।